Hi everyone, welcome back. My name is Galaxy Parmar और आज हम लोग करने वाले हैं class 12th का मैथ्स 1 का चैप्टर नंबर 1 Mathematical Logic का एक्सरसाइज 1.8 सॉल्व। तो आज हमारा लेक्चर नंबर 10 है जिसमें हम लोग क्या करने वाले हैं मैं फटाक से आपको बता देती हूँ कि आज के लेक्चर में आपको क्या मिलेगा। सबसे पहले तो हमने एक्सरसाइज 1.7 तक पूरा अच्छे से सब कुछ सॉल्व कर लिया है। आज हम लोग एक्सरसाइज 1.8 जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं, लेकिन मैं आपको बता दें कि जो हमारा एक्सरसाइज 1.8 जो है ना उसमें दो टॉपिक है, मतलब मेन हमारे दो टॉपिक है। सबसे पहला टॉपिक है नेगेशन ऑफ कंपाउंड स्टेटमेंट, ठीक है। ये वाला टॉपिक बहुत ही लेंदी है, मतलब इसमें बहुत सारे आपको पता ही होगा कंपाउंड स्टेटमेंट कितने होते हैं, 5 कंपाउंड स्टेटमेंट है। तो सारे कंपाउंड स्टेटमेंट का हम नेगेशन देखेंगे, ठीक है। तो मतलब कि थोड़ा लेंदी टॉपिक है, तो आज के वीडियो में हम ये कंप्लीट करने वाले हैं, इसका कॉन्सेप्ट देखेंगे। कॉन्सेप्ट is power, याद रखना, अगर आपको कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं रहेगा ना तो आप एक्सरसाइज सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो सुनो, आज के लेक्चर में हम करेंगे नेगेशन ऑफ कंपाउंड स्टेटमेंट का पूरा कॉन्सेप्ट एंड इसके रिलेटेड सम सॉल्व करेंगे। तो जो हमारा एक्सरसाइज है 1.8, उसका जो क्वेश्चन नंबर 1 है एंड जो क्वेश्चन नंबर 2 है वो इसी के ऊपर बेस्ड है। तो हम पहले कॉन्सेप्ट पूरा कर लेंगे और फिर ये दोनों क्वेश्चन नंबर भी कर लेंगे। इसका नेक्स्ट वीडियो जो आएगा, यानी कि जो 11th lecture होगा हमारा, उसमें हम लोग ये देखेंगे, क्योंकि ये भी 1.8 का ही कॉन्सेप्ट है। क्या, converse, inverse and contrapositive, ये क्या होता है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। और जो हमारे एक्सरसाइज 1.8 के जो क्वेश्चन नंबर 3 एंड जो क्वेश्चन नंबर 4 है वो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, that is lecture number 11 में, ठीक है। तो आज का हमारा कॉन्सेप्ट है नेगेशन ऑफ कंपाउंड स्टेटमेंट। अब देखो मैं एक बात बताती हूँ, इसको स्टार्ट करने से पहले, मतलब नेगेशन ऑफ कंपाउंड स्टेटमेंट को स्टार्ट करने से पहले आपको शायद पता होगा कि जो प्रैक्टिस सेट यानी कि जो एक्सरसाइज 1.3 था उसमें हमने देखा था नेगेशन, I think हमने नेगेशन देखा था, यस हमने क्या देखा था, नेगेशन देखा था, ठीक है। मतलब कि जो हमारा सिंपल स्टेटमेंट होता है उसका हम नेगेशन निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, देखो अगर मान लो हमारे पास कोई सिंपल स्टेटमेंट है, यानी कि सिंपल स्टेटमेंट मतलब एक ही स्टेटमेंट है, ठीक है। तो हमारे पास एक सिंपल स्टेटमेंट है जैसे कि 2 is an even number. तो अगर मैंने बोला कि इसका नेगेशन लिखो, इसका नेगेशन लिखो, तो हम क्या करते हैं, not word का इस्तेमाल करते हैं। मतलब हम क्या करते हैं, अप्रोप्रिएट जगह पे not word लिखते हैं, मतलब सही जगह पे हम not word का इस्तेमाल करके हम इस सिंपल स्टेटमेंट का नेगेशन लिखते हैं। तो मुझे बताओ 2 is an even number, इसका नेगेशन क्या होगा, इसका नेगेशन होगा 2 is not an even number, है ना, 2 is not an even number. और इसके बहुत सारे अलग अलग वेज भी थे, याद है हम लोग ऐसे भी लिख सकते थे। हम प्रीफिक्स में, प्रीफिक्स मतलब स्टार्टिंग में अगर मान लो not word आपको इस्तेमाल नहीं करना है, बोरिंग लग रहा है, तो ऐसे बहुत सारे दूसरे वेज भी थे। जैसे हम प्रीफिक्स मतलब स्टार्टिंग में ऐसे भी लिख सकते थे, this is not the case that 2 is an even number, है ना। या तो देखो ये एक तरीका है नेगेशन लिखने का, या फिर दूसरा तरीका ये होता था कि this is not a case, this is not the case that 2 is an even number, 2 is an even number, ठीक है। उसके बाद और कौन सा तरीका था, ऐसा भी था कि it is false that 2 is an even number. उसके बाद ऐसा भी था it is not true that 2 is an even number, ठीक है। तो ऐसे सारे, मतलब हमने क्या देखा है, जो सिंपल स्टेटमेंट होते हैं ना उसका नेगेशन लिखना हमको आ जाता है और आ गया है। लेकिन आज का जो टॉपिक है वो कुछ अलग है। वो क्या है, नेगेशन ऑफ कंपाउंड स्टेटमेंट। अगर मान लो मैंने आपको एक एग्जांपल दिया, मान लो अभी मैं एक कोई कंपाउंड स्टेटमेंट लेती हूँ। अच्छा मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में how many types of compound statement we have, कितने टाइप्स ऑफ कंपाउंड स्टेटमेंट है हमारे पास? 5 टाइप्स ऑफ कंपाउंड स्टेटमेंट है। मैं साथ साथ में आपका रिवीजन भी करा रही हूँ तो ध्यान रखना। हमारे पास 5 टाइप्स ऑफ कंपाउंड स्टेटमेंट है। नंबर 1 पहला आता है हमारा कंजंक्शन, ठीक है, कंजंक्शन यानी कि जो एंड से बनता है, राइट। फिर आता है हमारा डिसजंक्शन, जो हमारा क्या होता है, जिसमें और होता है, बरोबर, डिसजंक्शन और। फिर आता है हमारा थर्ड नेगेशन, नेगेशन भी एक कंपाउंड स्टेटमेंट है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा फोर्थ कंडीशनल स्टेटमेंट, जिसको इंप्लीकेशन भी बोलते हैं, इंप्लीकेशन भी बोलते हैं। तो कंडीशनल स्टेटमेंट यानी कि ये वाला, ठीक है, सॉरी नेगेशन का सिंबल ऐसा है, कंडीशनल स्टेटमेंट मतलब ये इंप्लाइज वाला, ठीक है, if then वाले जो स्टेटमेंट होते हैं, और if and only if, if and only if वाले जो स्टेटमेंट होते हैं वो बाई कंडीशनल स्टेटमेंट होते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो, अगर मान लो मैं एक यहाँ पे सपोज करो कि एक एग्जांपल लेती हूँ, मैं एक कंपाउंड स्टेटमेंट लिखती हूँ, जैसे कि 2 is an even number, 2 is an even number and √3 is a rational number, a rational number, ठीक है। तो अब इसका अगर नेगेशन लिखना है, ओके, अगर मुझे, और ये कौन है, ये कंजंक्शन है क्योंकि यहाँ पे एंड है ना। कंपाउंड स्टेटमेंट क्या होते हैं, दो सिंपल सिंपल स्टेटमेंट को अगर हम कनेक्ट करते हैं बाय यूजिंग लॉजिकल कनेक्टिविटी, तो हमको जो स्टेटमेंट मिलता है that is compound statement. तो ये कंपाउंड स्टेटमेंट है, ठीक है, और ये कौन सा कंपाउंड स्टेटमेंट है, कंजंक्शन। तो अभी मुझे इसका नेगेशन लिखना है, तो इसका नेगेशन क्या होगा बताओ, क्या करे, कहां पे नॉट लगाए, क्या करे क्या इसका हम। तो यही है हमारा आज का टॉपिक, यानी कि डिसजंक्शन अगर हमारे पास है, नेगेशन है, कंडीशनल स्टेटमेंट है, बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है, ये 5 टाइप के कंपाउंड स्टेटमेंट है। तो सबका हम क्या करेंगे, वन बाय वन सबका नेगेशन ढूंढेंगे या सबका नेगेशन देखेंगे हम लोग। इसलिए टॉपिक थोड़ा बड़ा है but one of the most important concept होने वाला है। देखो वन बाय वन, सबसे पहले हम लोग देखेंगे what is the negation of conjunction, उसके बाद आएगा what is the negation of disjunction, उसके बाद आएगा what is the negation of negation, हाँ जी नेगेशन का भी नेगेशन, उसके बाद आएगा Negation of conditional statement, that is implication, implication भी बोलते हैं, नेगेशन ऑफ बाई कंडीशनल स्टेटमेंट। उसके बाद एक और एक है, what is the negation of quantified statement. याद है क्वांटिफाइड स्टेटमेंट? जरा यहाँ पे देखो क्वांटिफायर, ये देखो ये फॉर ऑल वाला क्वांटिफायर है, फॉर ऑल। यहाँ पे ये जो क्वांटिफायर है वो है there exist वाला क्वांटिफायर है ना। तो जो हमारे ओपन, याद होगा आपको, जो ओपन सेंटेंसेस है उनको हम स्टेटमेंट में कन्वर्ट करते हैं बाय यूजिंग this quantifier, ठीक है। तो ये जो क्वांटिफायर, जो क्वांटिफाइड स्टेटमेंट होते हैं उसका भी नेगेशन देखना है। तो मतलब आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और है ना, मैं ना आपको इसको है ना मतलब 5 मिनट में करवा सकती हूँ, रट्टा मरवाने में क्या है, मैं रट्टा मरवा सकती हूँ, बट मैं आपको है ना बहुत ही डिटेल में पढ़ाने वाली हूँ, तो प्लीज आप लोग अपना बुक पेन लेके बैठना। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये जरा एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि क्या आपको ये डी मॉर्गन लॉ पता है क्या? क्योंकि डी मॉर्गन लॉ अगर आपको पता होगा ना, ये हमारे दो डी मॉर्गन लॉ है, ये दो डी मॉर्गन लॉ अगर आपको पता है तो आपको है ना ये जो नेगेशन ऑफ कंजंक्शन है और जो नेगेशन ऑफ डिसजंक्शन है वो तो पहले ही आ चुका है, मतलब आ जाएगा। तो देखो डी मॉर्गन लॉ क्या होता है, डी मॉर्गन लॉ क्या होगा, देखो ये हमारा लॉ है, ये फर्स्ट लॉ है। De Morgan law says that, ऐसे देखो इसको रीड कैसे करेंगे, ऐसे negation of P and Q is equivalent to, पता है ना ये किसका सिंबल है, लॉजिकल इक्विवेलेंस का सिंबल है, यानी हम लोग इसको इक्विवेलेंट बोलेंगे, ठीक है। तो negation of P and Q is equivalent to, ध्यान रखना, नेगेशन ऑफ पी, ये जो एंड है वो और में कन्वर्ट हो जाएगा और आएगा negation of Q. This is De Morgan law. De Morgan एक मैथमेटिशियन का नाम है जिन्होंने हमको ये लॉ दिया था, इसलिए इसको बोलते हैं डी मॉर्गन लॉ। अब आपको बोलोगे मिस हमको तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ये क्या है, क्या बोल रहे हो आप? तो है ना ये ना डी मॉर्गन जी हमको क्या बताना चाहते हैं कि ये जो लेफ्ट हैंड साइड है और ये जो राइट हैंड साइड है ना वो इक्विवेलेंट होता है, ठीक है। अब कैसे इक्विवेलेंट होगा आपको पता है, हम लोग इक्विवेलेंट, लॉजिकली इक्विवेलेंट कैसे दिखाते थे, बाय यूजिंग ट्रूथ टेबल। याद है वो ट्रूथ टेबल बनाते थे हम लोग। तो ट्रूथ टेबल अगर बनाओगे ना इनका, तो आपको पता चलेगा कि इसका जो कॉलम है और इसका जो कॉलम है, इनके कॉलम्स के जो ट्रूथ वैल्यूज है वो इक्वल हो गए, इसलिए ये लॉजिकली इक्विवेलेंट है। अगर विश्वास नहीं होता है तो जरा हम एक बार करके देखें, लेकिन ये मैं पहली बार कर रही हूँ और लास्ट बार कर रही हूँ, इसके बाद मैं नहीं करूंगी क्योंकि टाइम हमारा वेस्ट हो जाएगा। तो देखो हमारे पास दो स्टेटमेंट है, पी एंड क्यू, उसके बाद हम लोग negation of P, negation of P, फिर नेगेशन ऑफ क्यू, ओके। उसके बाद हमको चाहिए P and Q, P and Q, उसके बाद आएगा, एक मिनट, ये बहुत ही छोटा ट्रूथ टेबल बन रहा है, बहुत ही छोटा ट्रूथ टेबल बन रहा है, यहाँ पे बहुत बड़ा ट्रूथ टेबल चाहिए हमको, ओके।
देखो यहाँ पे, हाँ चलो अभी आएगा नेक्स्ट, हमारा नेक्स्ट आएगा P and Q का नेगेशन, ठीक है। इसका वाले जो ट्रूथ वैल्यू है वो इसके इधर हो गए। फिर आएगा ये वाला, that is negation of P और नेगेशन ऑफ Q। तो हमको चेक करना है कि ये जो लास्ट के टू कॉलम्स है ना, इनके ट्रूथ वैल्यू अगर सेम हो गए तो मतलब they are logically equivalent, और हो गए ही हो गए, विश्वास नहीं है क्या, डी मॉर्गन जी ने हमको ये दिया है। तो देखो यहाँ पे क्या होगा, ट्रू ट्रू, यहाँ पे होगा फॉल्स फॉल्स, फिर आएगा ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स, फिर हम लोग नेगेशन ऑफ पी लिखेंगे। नेगेशन ऑफ पी क्या होगा, that is false false true true. उसके बाद नेगेशन ऑफ क्यू लिखेंगे तो फॉल्स ट्रू फॉल्स ट्रू। फिर P and Q, P and Q मतलब क्या होता है, एंड वाला याद रखो, कंजंक्शन वाला ट्रूथ टेबल, दोनों अगर ट्रू है तो ट्रू, वरना क्या होगा, सब केस में फॉल्स होगा, ठीक है। अब यहाँ पे पी एंड क्यू का हमको नेगेशन लेना है, पी एंड क्यू का नेगेशन लेके तो ये हो जाएगा फॉल्स, ये ट्रू ट्रू ट्रू। अभी negation of P, negation of P मतलब ये, और नेगेशन ऑफ क्यू मतलब ये, इनके बीच में और करना है क्योंकि और है। और क्या बोलता है कि दोनों अगर ट्रू है तो ट्रू है, नहीं नहीं नहीं, दोनों अगर फॉल्स है तो फॉल्स है, वरना सारे केसेस में क्या होता है, ये ट्रू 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 ही होता है। तो यहाँ पे देखना डी मॉर्गन लॉ ने हमको क्या बोला, डी मॉर्गन जी क्या बोलते हैं, ध्यान से सुनो। डी मॉर्गन जी हम बोलते हैं कि negation of P and Q जो होता है that is equivalent to, इसको रटने का मैं एक तरीका बताती हूँ, ऐसे समझो कि ये नेगेशन का सिंबल अंदर जा रहा है, नेगेशन का सिंबल अंदर जा रहा है, नेगेशन का सिंबल अंदर जा रहा है और ब्रैकेट ओपन हो रहा है, तो हमको क्या मिलेगा, negation of P, negation of P and ये जो एंड है वो और में कन्वर्ट हो जाएगा, and negation of Q, negation of Q, ऐसे। और आपको देखो विश्वास नहीं होता है तो मैंने प्रूव करके भी दिखा दिया है कि नेगेशन ऑफ, ध्यान से देखना, negation of P and Q, negation of P and Q इधर है एंड नेगेशन ऑफ पी और नेगेशन ऑफ क्यू इधर है, और इनके ट्रूथ वैल्यू देखो, इनके सारे ट्रूथ वैल्यू जो है उनके रिस्पेक्टिव कॉलम में वो आइडेंटिकल है, इसलिए ये लॉजिकली इक्विवेलेंट है। तो डी मॉर्गन लॉ ने हमको दो लॉज दिए हैं और ये दो लॉज जो है वो कोई ऐसे वैसे लॉ नहीं है। इनफैक्ट ये जो फर्स्ट लॉ है वो बताता है negation of conditional, नहीं नहीं, नेगेशन ऑफ कंजंक्शन, और ये जो है वो है डिसजंक्शन। तो नेगेशन ऑफ कंजंक्शन और नेगेशन ऑफ डिसजंक्शन ये होता है, यही है हमारा पहला दो का नेगेशन। आप बोलोगे मिस नहीं समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो क्या बात हुआ, थोड़ा बहुत भी तो समझ में आ गया, 1% समझ में आया कि नहीं आया? आ गया तो ठीक है, नहीं आया चलो वंस मोर मैं बताती हूँ फिर से एक बार, क्योंकि 2 मिनट का काम है, ध्यान से सुनना। देखो डी मॉर्गन लॉ क्या है, दो लॉ है। नंबर 1 लॉ क्या है, negation of P and Q is equivalent to, ध्यान रखना ये अंदर जा रहा है, ऐसे समझो कि ब्रैकेट ओपन हो रहा है, तो negation of P नेगेशन ऑफ पी, फिर ये जो एंड है वो और में बदल जाएगा और फिर आएगा नेगेशन ऑफ क्यू। ये फर्स्ट लॉ है। फिर सेकेंड लॉ, सेकेंड लॉ क्या है, नेगेशन ऑफ, देखो इसमें बदली हो गया है, ठीक है। अब ये क्या था, negation of P and Q, ये क्या है, नेगेशन ऑफ पी और क्यू, ये एंड है बच्चा, ये एंड है, और ये किसका सिंबल है, और है, ठीक है। तो नेगेशन ऑफ पी और क्यू क्या होगा, that is equivalent to क्या होगा, देखो ये अंदर जा रहा है तो ये हो जाएगा नेगेशन ऑफ पी और ये जो और है वो चेंज हो जाएगा एंड में, and negation of Q, negation of Q. तो ये सेकेंड लॉ है। ओके, समझा ये लॉ। अब ये लॉ में क्या है ऐसा कि मैं बार बार बता रही हूं, तो यहां पे देखो फर्स्ट लॉ जो है ना डी मॉर्गन लॉ का, ये हमको बताता है नेगेशन ऑफ कंजंक्शन। हाँ, कंजंक्शन मतलब क्या, जो हमारे कंपाउंड स्टेटमेंट एंड के मदद से बनते थे उनको कंजंक्शन बोला जाता था। तो नेगेशन ऑफ जो कंजंक्शन होता है वो ये होता है। Yes, this is the answer बच्चा, this is only the answer. हाँ, और जो नेगेशन ऑफ डिसजंक्शन होगा, ये देखो ये डिसजंक्शन है, पी और क्यू मतलब कौन, डिसजंक्शन, कौन से कंपाउंड स्टेटमेंट, डिसजंक्शन। तो नेगेशन ऑफ डिसजंक्शन जो होता है वो ये होता है। तो आपको ये याद करना है। आप बोलोगे मिस याद करना कंपलसरी है क्या? इतना कंपलसरी है कि जितना आपका सांस लेना कंपलसरी है। हाँ जी, देखो अब मैं शुरुआत करती हूँ पहले नेगेशन ऑफ कंजंक्शन से। तो नेगेशन ऑफ, देखो इन लोग ने लिखा है नेगेशन ऑफ कंजंक्शन, तो ऐसे रीड करेंगे। देखो नेगेशन, ये सिंबल किसका है, नेगेशन, ये ब्रैकेट का मतलब होता है ऑफ, नेगेशन ऑफ कंजंक्शन। ये देखो ये कौन सा कंपाउंड स्टेटमेंट है, बोलो। अभी बोलने का नहीं कि समझ में नहीं आ रहा है मिस, मार खाओगे। तो negation of conjunction is equivalent to क्या होता है, क्या होता है नेगेशन ऑफ कंजंक्शन? तो by De Morgan law, De Morgan law बोलता है कि ये ब्रैकेट ओपन होने के बाद कुछ ऐसा हो जाएगा, नेगेशन ऑफ पी, ये जो एंड है वो और में बदल जाएगा और आएगा negation of Q. Yes, this is the answer, यही आपका आंसर है। आप बोलोगे मिस ये आंसर है, ठीक है, लेकिन कैसे यूज करेंगे इसको, मुझे हम लोग को एग्जाम्पल से बताओ। चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या बोला है, कंसीडर the following conjunction. मतलब देखो ये हमारा क्या है, ये हमारा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन एग्जाम्पल से समझाती हूँ, सब समझ में आ जाएगा और आप बोलोगे मिस मजा आ गया आज तो मजा आ गया। तो देखो क्या बोला है, सबसे पहले तो हमारे पास एक स्टेटमेंट है और ये स्टेटमेंट कंपाउंड स्टेटमेंट है। क्या है कि Parth plays cricket and chess, ठीक है। तो ये कंजंक्शन है कि नहीं, पहले बताओ कंजंक्शन है कि नहीं? हाँ है। तो यहाँ पे ये कंजंक्शन है, तो यहाँ पे पहले हम P और Q को अलग कर देते। P कौन होगा, P होगा हमारा पार्थ प्लेस क्रिकेट, और Q क्या होगा, Q statement क्या होगा, चेस नहीं होगा, पार्थ प्लेस चेस होगा, ठीक है। फुल फॉर्म में लिखेंगे हम लोग। तो P जो हमारा स्टेटमेंट है वो है पार्थ प्लेस क्रिकेट, ठीक है।
और नेक्स्ट जो क्यू स्टेटमेंट है वो क्या है कि पार्थ ही है ना, पार्थ ही है ना जिसको क्रिकेट और चेस पसंद है, तो यानी कि नेक्स्ट क्यू स्टेटमेंट है हमारा कि पार्थ प्लेज चेस। तो अभी देखो हमारे पास क्या है कि P and Q, P and Q ये क्या होता है हमारा कंजंक्शन होता है। तो इसका हमको क्या करना है, नेगेशन लिखना है। क्वेश्चन ऐसा होगा कि write the negation of this, write the question क्या होगा, write the negation of this conjunction, मतलब इसका नेगेशन लिखो। तो हमारे पास देखो, आपको मैं एक बात बताती हूँ, ये जो ऊपर है ना, ऊपर जो मैंने ये लिखा है ना, ये सिंबॉलिक फॉर्म है, और आपको है ना हर किसी का सिंबॉलिक फॉर्म याद होना चाहिए। अगर नहीं याद है ना तो मैं तो आपको बोल रही हूँ कि फिर आप 1.8 नहीं सॉल्व कर पाओगे, सॉरी, ठीक है। तो पहले मैं सिंबॉलिक में लिखती हूँ। तो नेगेशन ऑफ कंजंक्शन जो होता है वो किसके इक्विवेलेंट होता है, लर्न कर लो, अभी मैंने बोला था क्या होगा, ये होगा नेगेशन ऑफ पी, और ये जो एंड है वो और में बदल जाएगा, एंड नेगेशन ऑफ क्यू, ठीक है, नेगेशन ऑफ क्यू। तो यानी कि यहाँ पे देखो हमको क्या करना है, इसका नेगेशन लिखना है, और इसका नेगेशन जो होता है वो ये होगा, ये this is the answer. लेकिन ये तो सिंबॉलिक फॉर्म है, इसको हम लोग को वर्बल फॉर्म में लिखना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन वर्बल फॉर्म में है। तो आंसर क्या हो जाएगा, therefore the answer will be ये हो जाएगा। आपको क्या लिखना पड़ेगा, नेगेशन ऑफ पी लिखना पड़ेगा। तो पी क्या है, पार्थ प्लेस क्रिकेट, तो इसका नेगेशन होगा Parth does not play cricket, ठीक है, Parth does not play cricket. उसके बाद क्या है, उसके बाद कौन सा सिंबल है ये, वी मतलब क्या, और, तो यानी कि और आएगा। और उसके बाद आएगा नेगेशन ऑफ क्यू, तो जो क्यू है उसका नेगेशन लिखो। तो फिर यहाँ पे देखो क्या लिखेंगे हम लोग, Parth does not play cricket और he does not play chess. हम लोग क्या करेंगे, प्रोनाउन यूज करेंगे, क्योंकि दो दो बार पार्थ यूज करके क्या करें, थोड़ा तो ग्रामर हमको भी पता है कि पार्थ लड़का है, तो हम लिखेंगे he does not, अरे डज not लिखो ना, हाँ, he does not play chess, he does not play chess, ठीक है। अब आप बोलोगे मिस ये डज not कहां से लिखा आपने, अरे क्योंकि देखो ये जो कंजंक्शन है ना, इसका जब हम नेगेशन ले रहे हैं ना तो वो इसके इक्विवेलेंट आता है। तो आपको इसको, ये सिंबॉलिक फॉर्म है, उसको अब आप वर्बल में बनाओगे, उसको आप स्टेटमेंट में कन्वर्ट करोगे। तो उसके लिए इन लोग क्या बोल रहे हैं कि अगर आपको कंजंक्शन का नेगेशन लिखना है तो ये है answer, that is negation of P. तो पी था पार्थ प्लेस क्रिकेट, तो इसका नेगेशन हो जाएगा Parth does not play cricket. फिर वी मतलब और, ठीक है, और नेगेशन ऑफ क्यू, तो क्यू क्या था, पार्थ प्लेस चेस, तो इसका नेगेशन हो जाएगा Parth does not play chess. Parth दो दो बार नहीं लिखेंगे इसलिए हमने ही का यूज किया, he does not play chess. समझ में आ गया? अभी आप है ना, अभी मैं बताती हूँ आपको, अभी आप आराम से ये जो मैंने नीचे आपको दिया था ना, नीचे ये वाला, ये जो है ना, इसका भी आप नेगेशन लिख सकते हो, इसका भी आप ये देखो, ये कंपाउंड स्टेटमेंट कौन सा है, कंजंक्शन। तो कंजंक्शन देखो, फिर से देखो, जो ये कंजंक्शन होता है, देखो ये हमारा कंजंक्शन है, हम इसका नेगेशन लिख रहे हैं, इसलिए देखो हमेशा मैं ऐसे लिख रही हूँ ब्रैकेट में और बाहर आगे नेगेशन हो रहा है। तो negation of conjunction is equivalent to negation of P और नेगेशन ऑफ क्यू, ये लर्न करना है, मैं पहले ही बोल रही हूँ। तो अभी आप है ना, अभी आप इसका भी नेगेशन लिख सकते हो। तो नेगेशन क्या हो जाएगा, देखो ये हमारा क्या है, ये पी होगा और ये हमारा क्या होगा, क्यू होगा। आपको आइडेंटिफाई करना रहेगा। तो इसका नेगेशन क्या होगा, ये होगा, क्या होगा, negation of P। Negation of P मतलब 2 is an even number, तो इसका नेगेशन हो जाएगा 2 is not an even number, 2 is not an even number। उसके बाद क्या आएगा, ये जो है और का सिंबल है, तो एंड नहीं होगा यहाँ पे, और फिर आएगा नेगेशन ऑफ क्यू। तो क्यू क्या है, √3 is a rational number, तो यहाँ पे आ जाएगा और √3 is not a rational number, negation लिखना है, is not a rational number, ठीक है। तो ये रहा हमारा नेगेशन, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये जो हमारा कंजंक्शन है, इसका नेगेशन हमने नीचे लिख दिया है। समझ में आया कि नहीं आया? Yes और no in the comment section, ठीक है, डन। तो हमारा आंसर आ चुका है। तो ये डी मॉर्गन लॉ से आया है, ठीक है। अब सेम डिसजंक्शन का भी है। डिसजंक्शन क्या होता है, डिसजंक्शन मतलब जो और ना, मतलब जो कंपाउंड स्टेटमेंट और और से बनते हैं। तो यहाँ पे देखो, मैं अभी लर्न करना, पहले आपको रीड करना सिखाती हूँ। अब हम लिख रहे हैं नेगेशन ऑफ डिसजंक्शन, ठीक है। देखो पी और क्यू, ये डिसजंक्शन होता है, ये हमारा डिसजंक्शन है। ये कौन सा कंपाउंड स्टेटमेंट है, डिसजंक्शन। तो देखो ऐसे लिखने का, नेगेशन ब्रैकेट का मतलब उसको रीड करते हैं ऑफ, नेगेशन ऑफ डिसजंक्शन। तो नेगेशन ऑफ डिसजंक्शन किसके इक्विवेलेंट होता है, क्या होगा नेगेशन डिसजंक्शन का, तो ये भी डी मॉर्गन लॉ से आता है। डी मॉर्गन लॉ क्या करेगा, ये नेगेशन को अंदर भेजेगा, ब्रैकेट ओपन हो जाएगा, तो नेगेशन ऑफ पी और ये जो और है वो एंड में चेंज हो जाएगा, और ये क्यू जो है वो नेगेशन क्यू में चेंज हो जाएगा। तो ये रहा हमारा आंसर। मैं पहले ही बोल रही हूँ, अगर ये लिखना नहीं आएगा, अगर आपको सिंबॉलिक फॉर्म नहीं आएगा तो आप वर्बल फॉर्म नहीं लिख पाओगे। तो सिंबॉलिक फॉर्म आपको याद भी करना है। मैंने तो आपको ट्रिक भी बताई है, ऐसे समझो कि ये अंदर जा रहा है, ये अंदर जा रहा है और सबको चेंज कर रहा है, पी को नेगेशन पी कर रहा है, और को एंड कर रहा है, क्यू को नेगेशन क्यू कर रहा है, ठीक है। ये आंसर है, तो this is the answer, ये आंसर है। What is the negation of disjunction, ये है। तो अभी एक क्वेश्चन ले, देखो वाओ ये वाला क्वेश्चन हमारे जैसा ही है कुछ। यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन देखो क्या दिया है यहाँ पे, यहाँ पे ये क्वेश्चन है, ये देखो एग्जाम्पल में क्या है कि the number 2 is an even number और the number 2 is a prime number. तो यानी कि हमको क्या करना है, देखो ये और से बना है, मतलब ये डिसजंक्शन है, और अभी हमको इसका नेगेशन लिखना है, तो ये हमारा आंसर है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग, पहले P और Q को आइडेंटिफाई करो, तो ये हमारा P होगा, उसके बाद ये हमारा क्या होगा, ये हमारा Q होगा। तो इसका नेगेशन क्या होगा, देखो इसका आंसर मैं यहाँ पे लिखती हूँ, डायरेक्ट फटाफट आंसर लिखते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, आपको सिंबॉलिक फॉर्म को देख देख के वर्बल बनाना है। तो यहाँ पे क्या लेना पड़ेगा, पहले नेगेशन ऑफ पी लेना पड़ेगा। तो नेगेशन ऑफ पी क्या होगा, पी है the number 2 is an even number, तो इसका नेगेशन हो जाएगा the number 2 is not an even number. तो देखो इधर लिखा हुआ है, मैं टाइम वेस्ट क्यों कर रही हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो The number 2 is not an even number. उसके बाद क्या है देखो सिंबॉलिक फॉर्म में देखो एंड है, मतलब और का एंड में बदल जाता है, तो इसलिए देखो बीच में क्या लिखा है उन लोग ने, एंड लिखा है, एंड, ठीक है। उसके बाद क्या है, negation of Q, negation of Q है, तो क्यू क्या है हमारा, the number 2 is a prime number, तो इसका नेगेशन लिखना है, तो इसका नेगेशन हो जाएगा the number 2 is not a prime number. तो ये हमारा पूरा आंसर है, यहां से लगा के यहां तक ये हमारा नेगेशन है, किसका, इसका डिसजंक्शन का। तो मैंने क्या बोला, ये लर्न कर लो, ये लर्न कर लिया ना आपने तो बस आपकी लाइफ सेट है। तो अब तक हमने दो का नेगेशन देख लिया है, किसका, कंजंक्शन और डिसजंक्शन का। कहां से आया, डी मॉर्गन लॉ से आया। अब आते हैं, अब देखते हैं नेगेशन ऑफ नेगेशन। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, नेगेशन ऑफ नेगेशन बड़ा सिंपल है और इसकी चर्चा हमने नेगेशन करते टाइम भी की थी, बट ठीक है चलो देख लो। पहले लिखते कैसे है नेगेशन ऑफ नेगेशन, वो भी तो देख लो, वो भी तो इंपॉर्टेंट है ना। तो ऐसे लिखेंगे, देखिए देखो नेगेशन ऑफ, ऑफ मतलब ब्रैकेट, नेगेशन ऑफ नेगेशन ऐसे लिखेंगे। बोलो फिर से, देखो कैसे लिखेंगे मैं बताती हूँ। देखो नेगेशन ऑफ, ऑफ मतलब ब्रैकेट आएगा है ना, फिर से once more negation of negation, ठीक है, इसको रीड करेंगे नेगेशन ऑफ नेगेशन। तो नेगेशन ऑफ नेगेशन जो होता है that is equal to original statement itself. जो नेगेशन ऑफ नेगेशन होता है वो उसके ओरिजिनल स्टेटमेंट के इक्वल ही होता है। ये बात हमने पहले भी चर्चा की थी। तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देख लो हमने क्या किया, इसका ट्रूथ टेबल, इसका सबूत कहां पर है, इसका सबूत है ट्रूथ टेबल, सबका सबूत है ना ट्रूथ टेबल में मिलता है। हमने क्या किया, ये सबका है ना ट्रूथ टेबल बनाया। ये देखो ये लॉजिकली इक्विवेलेंट का सिंबल है, आपको पता होगा। कैसे पता चलेगा कि हाँ ये दोनों सच में इक्वल होते हैं कि नहीं होते, कैसे पता चलेगा? तो इनका ट्रूथ टेबल बनाया, क्योंकि यहाँ पे एक ही स्टेटमेंट है इसलिए पी लिखा, उसकी पॉसिबिलिटी क्या होगी, या तो वो ट्रू हो सकता है या फॉल्स हो सकता है। फिर इसका नेगेशन लिखा तो इसका नेगेशन आया ट्रू का फॉल्स, फॉल्स का ट्रू। फिर इसका भी नेगेशन लिखा तो फॉल्स का ट्रू, ट्रू का फॉल्स। तो अगर आप देखोगे, चेक करो, ये जो हमारा फर्स्ट कॉलम है और ये जो हमारा थर्ड कॉलम है, लास्ट कॉलम है, ये देखो इक्विवेलेंट है, क्योंकि इनके रिस्पेक्टिव कॉलम में जो ट्रूथ वैल्यूज है वो सेम है। तो इसका मतलब हम बोल सकते हैं ना कि P जो है that is logically equivalent to negation of negation P, है ना। तो यानी कि ये इक्वल होते हैं, इसलिए ऐसा बोला जाता है कि नेगेशन ऑफ नेगेशन जो होता है वो क्या होता है, that is equal to P only, यानी कि वो उसके ओरिजिनल स्टेटमेंट के इक्वल ही होता है। ओके, अब जैसे एक एग्जांपल बताती हूँ, देखो एग्जांपल, सिंपल एग्जांपल रखते हैं। जैसे मान लो कि P कोई हमारा एक स्टेटमेंट है, क्या है, √5 is an irrational number. अभी हम क्या करेंगे, पहले क्या करेंगे, ये जो सिंपल स्टेटमेंट है उसका नेगेशन निकालेंगे। तो इसका नेगेशन क्या होगा, √5 is not an irrational number, ठीक है। क्या किया देखो मैं बताती हूँ फिर से, ये बड़ा सिंपल है, कंफ्यूज नहीं होने का। देखो मैं ये देखो, सबसे पहले हम लोग है ना एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लेते हैं कि हम एक पहले एक सिंपल स्टेटमेंट लेते हैं, P एक स्टेटमेंट है, वो क्या है कि √5 is an इरैशनल नंबर, वो क्या है हमारा इरैशनल नंबर है, ठीक है। अब हम इसका नेगेशन लिखेंगे, तो नेगेशन ऑफ पी क्या होगा आपको तो पता ही है, वो क्या होगा, that is √5 is not an irrational number. हमको क्या करना है, अप्रोप्रिएट जगह पे क्या करना है, नॉट लगाना है। ओके, अब ये हमको क्या मिल गया, हमको क्या मिल गया, ये सिंपल स्टेटमेंट का नेगेशन मिल गया। अब हम क्या करते हैं, इस नेगेशन का नेगेशन निकालना है, तो नेगेशन ऑफ नेगेशन पहले ऐसे लिखेंगे and that is equal to क्या होगा, अगर आपको इसका नेगेशन बताना है, नेगेशन मतलब इसका उल्टा बताना है, तो क्या करोगे, √5 is not an irrational number, तो इसका नेगेशन क्या होगा कि जहां पे नॉट है उसको हटा दो, तो ये नेगेशन हो जाएगा ना उल्टा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, √5 is an rational number, not हटा देना है अभी, तो √5 is an irrational number, ठीक है, रैशनल नहीं सॉरी इरेशनल नंबर। तो देखो यहाँ पे देखो जो हमारा ओरिजिनल स्टेटमेंट था और जो नेगेशन का नेगेशन था वो इक्विवेलेंट है कि नहीं, वो इक्विवेलेंट है। तो बस यही है, ज्यादा इसमें कुछ है नहीं बताने लायक, तो मैं बताऊं क्या, बस इतना ध्यान रखना है। ये एमसीक्यू वगैरह में आता है कि नेगेशन ऑफ नेगेशन जो होता है that is equivalent to P, P मतलब वो ओरिजिनल स्टेटमेंट के इक्विवेलेंट ही होता है, ठीक है। तो अब मैं फिर से बता देती हूँ, अभी तक हमने तीन कंपाउंड स्टेटमेंट का नेगेशन देख लिया है। कौन कौन सा बताओ। सबसे पहले negation of negation of conjunction is equivalent to क्या होता है बोलो, लर्न कर लो, नेगेशन ऑफ पी और नेगेशन ऑफ क्यू, ये फर्स्ट है, ठीक है। सेकेंड, नेगेशन ऑफ डिसजंक्शन जो होगा that is equivalent to क्या होगा, that is ये अंदर जा रहा है, ऐसे समझो, इमेजिन करो ये अंदर गया और को उसने एंड में कर दिया और ये हो गया नेगेशन क्यू। उसके बाद थर्ड, नेगेशन ऑफ नेगेशन जो होता है वो उसके ओरिजिनल स्टेटमेंट के इक्वल होता है। अगर ये लिखना नहीं आ रहा है, I am extremely sorry, आपको लिखना सीखना पड़ेगा। 100 टाइम 10 टाइम्स लिखो और ये सीख लो, फिर बोलना मत मैंने बोला नहीं, क्योंकि मैं रट्टा भी मरवा सकती हूँ आपको, रट्टा मार लो बट ये नहीं चलेगा। एक्सरसाइज में बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चंस हो गए, कैसे सॉल्व करोगे। अब आते हैं लास्ट के 2, 4 और 5, यानी कि negation of conditional statement and negation of bi conditional statement. ये थोड़े डिफिकल्ट जाने वाले हैं, मैं पहले ही आपको वार्न कर रही हूँ, तो आपको थोड़ा सा अपना कमर कस के बैठना है, ठीक है। अब मुझे बताओ कि कंडीशनल स्टेटमेंट कैसे होते हैं, मतलब उसको कैसे सिंबॉलिक फॉर्म में ऐसे लिखते हैं, राइट। तो देखो P implies Q है ना, यही है ना हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट। तो सुनो यहाँ पे ध्यान से सुनना। तो यहाँ पे देखो हम क्या कर रहे हैं, नेगेशन ऑफ ये कंडीशनल स्टेटमेंट लिख रहे हैं, बरोबर, negation of this conditional statement. तो नेगेशन ऑफ कंडीशनल स्टेटमेंट जो होता है वो किसके इक्वल होता है, वो किसके इक्वल होता है, तो उसका आंसर है ये, वो किसके इक्वल होता है, तो that is equivalent to P and negation Q। किसके इक्विवेलेंट होता है, P and negation Q। अब आप बोलोगे मिस क्या सबूत है, क्या सबूत है कि ये दोनों इक्विवेलेंट हो गए, तो यहाँ पे इसका सबूत देखो इधर ही है, अपने ट्रूथ टेबल में ही है। और ये कैसे आया उसके लिए 2-3 स्टेप्स है यहाँ पे, बट मैं आपको वो भी बताऊंगी बताऊंगी, लेकिन आप बोलोगे मिस वो क्यों बताओगे आप, उसकी क्या गरज है, क्योंकि बहुत गरज है। उसके बाद आप बोलोगे मिस आपने तो हमको रट्टा मरवा दिया, ये रट्टा मरवा दिया आपने, आपने बताया नहीं कि इसकी इतनी जरूरत है, ये कैसे आया, आपने बोला ही नहीं। तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि प्लीज आप रट्टा मत मारना, नहीं तो मैं ऐसे भी बोल देती हाँ रट्टा मार लो ना क्या है, जैसे डी मॉर्गन लॉ आपको बताया मैंने अच्छे से, है ना, तो वैसे समझो। तो देखो मैं एक पहले तो ये काम कर देती हूँ कि जो हमारा, देखो ध्यान से सुनना, फिर से लिख रही हूँ, नेगेशन ऑफ कंडीशनल स्टेटमेंट जो होता है, ये देखो इसको रीड करेंगे, नेगेशन ब्रैकेट को रीड करेंगे of, negation of conditional statement is equivalent to P and negation Q। देखो यहाँ पे इंप्लाइज वाला साइन है ना, हट जाता है उसके नेगेशन में, ठीक है, P and negation Q। अब आप बोलोगे मिस क्या सबूत है कि ये दोनों इक्वल होते हैं, क्या सबूत है कि ये जो कंडीशनल स्टेटमेंट है इसका नेगेशन यही होगा? तो ये सबूत तो ट्रूथ टेबल में आपको मिल जाएगा। क्या देखो, नेगेशन ऑफ कंडीशनल स्टेटमेंट मतलब ये वाला, इसके जो ट्रूथ वैल्यूज है, इसके रिस्पेक्टिव कॉलम में जो ट्रूथ वैल्यूज है वो देखो, इसके रिस्पेक्टिव कॉलम में जो ट्रूथ वैल्यूज है वो ये है, और जो यहाँ पे देखो ये जो है ना, ये देखो ये वाला, इसका जो ट्रूथ वैल्यू का जो कॉलम है वो ये वाला है, तो इसका भी, इसके भी रिस्पेक्टिव कॉलम में जो ट्रूथ वैल्यू है ना वो देखो, तो ये दोनों इक्वल है, देख रहे हो, false true false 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 true false false, तो ये लॉजिकली इक्विवेलेंट है। तो यहां से हमको सबूत मिल गया कि जो नेगेशन ऑफ कंडीशनल स्टेटमेंट जो होता है वो किसके इक्विवेलेंट होता है, वो इसके इक्विवेलेंट होता है। किसके, लर्न कर लो, P and negation Q, ठीक है, P and negation Q, P and negation Q, P and negation Q। अब आपके पास है कि मिस हाँ ठीक है चलो समझ में आ गया, आपने ट्रूथ टेबल से हमको प्रूव करके दिखा दिया कि हाँ ये दोनों लॉजिकली इक्विवेलेंट है, बट एक बार बता तो दो कि ये मतलब ये आया कैसे, कैसे हुआ। तो इसमें देखो डी मॉर्गन लॉ का भी बहुत बड़ा हाथ है। अब मैं बताती हूँ कैसे आया। जैसे कि ये ना एक कहानी है, उसको ध्यान से सुनना। अभी देखो पहले तो मैं आपको बताती हूँ कि ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है, राइट। मैं इसके नेगेशन की बात अभी नहीं कर रही हूँ, थोड़ा सा नेगेशन को सोने दो, बाय बाय कर दो। देखो ये हमारा क्या है, कंडीशनल स्टेटमेंट है। एक बात बताती हूँ, वो ध्यान से सुनना कि कंडीशनल स्टेटमेंट जो होता है ना, ये किसके इक्विवेलेंट होता है, that is equivalent to negation of P और क्यू के इक्विवेलेंट होता है। आप बोलोगे मिस ये क्या लिख रहे हो, और मैं एक बात बता देती हूँ, ये अगर जितना हो सके उतना आप ये लर्न कर लो, ये लर्न कर लो, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मैंने आपको बताई है, कहीं पे प्लीज लिख देना, फिर बोलना मत कि अरे मिस आपने बताया क्यों नहीं यार, बताया क्यों नहीं। मैं पहले ही बोल रही हूँ, मैं वार्न कर रही हूँ आपको कि ये लिख लो। आप बोलोगे मिस इसका सबूत क्या है, तो भाई आपको विश्वास नहीं होता है तो इसका और इसका ट्रूथ टेबल बना देना और उसके रिस्पेक्टिव कॉलम में, उसके ट्रूथ वैल्यू चेक कर लेना, इन दोनों के जो ट्रूथ वैल्यूज आएंगे वो सेम आने वाले हैं। अब वो काम मैं नहीं करूंगी, आपको ट्रस्ट करना पड़ेगा मेरे ऊपर। तो एक बात होती है, मैं क्या बोल रही हूँ ध्यान से सुनना, एक कहानी बताती हूँ आपको कि ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है, देखो नेगेशन को थोड़ा सोने दो, मैं नेगेशन अभी बाद में, ये जो कंडीशनल स्टेटमेंट है ना, मतलब ये साइन है ना, ये साइन को अगर हमको हटाना है और उसके जगह पे हम लोग को कुछ और लाना है, जैसे कि एंड और का उपयोग करना है, तो ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट होता है ना, वो लॉजिकली इसको इक्विवेलेंट होता है, ठीक है। लॉजिकली ये इक्विवेलेंट है, ये है। तो अभी हम क्या करना चाहते हैं, हमारा जो टारगेट है वो क्या है कि हम क्या करना चाहते हैं, हम इसका नेगेशन पता करना चाहते हैं ना। नेगेशन जाग गया, हमको इसका नेगेशन चाहिए। तो अगर हमको ये कंडीशनल स्टेटमेंट का नेगेशन चाहिए, इसका मतलब हमको इसका नेगेशन चाहिए, क्योंकि ये दोनों तो लॉजिकली इक्विवेलेंट है ना। तो अगर हम कंडीशनल स्टेटमेंट का नेगेशन चाहते हैं, मतलब आप इसका नेगेशन बताओ, जो इसका नेगेशन होगा वही हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट का नेगेशन होगा, समझ रहे हो? और ये प्रूफ मैं दे रही हूं, अगर आप लोग को ऐसा लग रहा है मिस आप कुछ ज्यादा ही बता रहे हो, बट ये बहुत जरूरी है, इसलिए ध्यान से सुनना। देखो फर्स्ट मैंने क्या बोला कि ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है वो किसके इक्विवेलेंट होता है, that is equivalent to negation of P और क्यू के इक्विवेलेंट होता है, ठीक है। अब हम चाहते हैं कि हमारा जो टॉपिक है वो क्या है कि ये कंडीशनल स्टेटमेंट का नेगेशन निकालना। तो कंडीशनल स्टेटमेंट का अगर हमको नेगेशन निकालना है तो हम क्या करेंगे, इसका नेगेशन निकाल देंगे। तो हमने क्या लगा दिया, दोनों साइड नेगेशन लगा दिया। तो अब इसको सॉल्व करना तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इंप्लाइज वाला साइन आता है ना, तो उसको सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है। तो हमने क्या किया, हम इसको सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे by using De Morgan law. De Morgan law से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो इसका जो नेगेशन होगा, ध्यान से सुनो, इसका जो नेगेशन होगा वही इसका भी नेगेशन हो जाएगा, है ना। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करेंगे। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, डी मॉर्गन लॉ से। डी मॉर्गन लॉ याद है क्या होता है? डी मॉर्गन लॉ क्या करेगा, ये नेगेशन को अंदर भेजेगा, ये नेगेशन अंदर जाएगा, ये नेगेशन अंदर जाएगा, मतलब ब्रैकेट ओपन होगा। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ऐसे हो जाएगा नेगेशन ऑफ नेगेशन पी, मतलब ये नेगेशन ऑफ नेगेशन पी हुआ, ठीक है। उसके बाद ये नेगेशन इसके पास जाएगा तो वी जो है, मतलब और जो है वो एंड में चेंज हो जाएगा। फिर ये नेगेशन इसके पास जाएगा तो ये हो जाएगा नेगेशन ऑफ क्यू। उसके बाद that is equivalent to negation of negation P क्या होता है, देखो हमने किया हुआ है, negation of negation P is the original statement itself, यानी कि पी के इक्वल हो जाएगा ये, तो ये किसके इक्विवेलेंट हो जाएगा, पी के इक्वल। फिर यहाँ पे आएगा एंड और फिर यहाँ पे आ जाएगा नेगेशन ऑफ क्यू। इसलिए यही है हमारा आंसर। देखो विश्वास नहीं होता है तो ऊपर देख लो, ऊपर देख लो, ऊपर देखो, ऊपर देखो, यही आया था ना कि हाँ ये जो नेगेशन है, कंडीशनल स्टेटमेंट का जो नेगेशन है वो ये कैसे इसके इक्वल आता है, तो वो रहे, ये रहे कुछ स्टेप्स, ये रहे उसके स्टेप्स की ये ऐसे इक्वल आता है। तो देखो ये रहा, तो यानी कि negation of conditional statement is equivalent to this, ये रहा हमारा आंसर। समझा? एक वंस मोर देखो, एक है ना, एक कहानी होती है कि जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है ना, that is equivalent to negation of P negation of P और क्यू, ठीक है, और ही है ना, और ही है ना, हाँ, और क्यू। तो ये है ना, ये इक्विवेलेंट है, विश्वास करो, ठीक है। तो अब हमको क्या चाहिए, ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है इसका नेगेशन चाहिए। तो हमने क्या बोला, applying negation on both the side. अब इसको तो सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि इसके हमारे पास कॉन्सेप्ट फंडे क्लियर नहीं है, ठीक है, बट इसको सॉल्व करना पॉसिबल है, इसके ब्रैकेट को ओपन करना पॉसिबल है। कैसे? By De Morgan law. De Morgan law क्या करता है, ये अंदर चला जाता है, ये नेगेशन अंदर चला जाता है, नेगेशन सबको मिलेगा, तो negation of negation P, negation of negation P लगेगा, ये जो और है वो एंड में चेंज हो जाएगा, और क्यू को नेगेशन लगेगा तो ये नेगेशन क्यू हो गया। रीजन में आएगा डी मॉर्गन लॉ, ठीक है। उसके बाद सॉल्व करोगे तो नेगेशन ऑफ नेगेशन पी होता है पी, ओरिजिनल स्टेटमेंट कहां से आया, कैसे आया, अरे ये देखो ना, ये देखो ना, नेगेशन ऑफ नेगेशन पी क्या होता है, ओरिजिनल स्टेटमेंट होता है। आप लोग को विश्वास नहीं है क्या अभी तक मेरे ऊपर हो, ठीक है। तो negation of negation P, negation of negation P, P, and and ही रहेगा, और ये नेगेशन क्यू, नेगेशन क्यू ही रहेगा। तो ये रहा हमारा आंसर, मतलब इसका जो नेगेशन है वो ये है, ठीक है। इसका मतलब जो कंडीशनल स्टेटमेंट है उसका नेगेशन भी यही होगा। तो यहां से हमको एक नई चीज पता चली कि negation of conditional statement is equivalent to P and negation Q। इसको लर्न कर लो, इसको लर्न कर लो, मतलब किसको लर्न करना है मिस, ये वाला, ये है आपका सिंबॉलिक फॉर्म में आंसर, ये सिंबॉलिक फॉर्म का आंसर है, फिर बोलना मत मैंने बोला नहीं। तो एक एग्जाम्पल करना है क्या, एग्जाम्पल करना है, ठीक है मैं करवाती हूँ। देखो पहले मैं फिर से एक बार लिख देती हूँ, negation of conditional statement is equivalent to P and negation Q, ठीक है। तो अगर किसी भी कंडीशनल स्टेटमेंट का नेगेशन लिखना है तो आपको ये आंसर है, ये सिंबॉलिक फॉर्म है। सिंबॉलिक फॉर्म से हम वर्बल फॉर्म आराम से क्रिएट कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल देखो यहाँ पे दिया है, if every planets move around the sun then every moon of the planets moves around the sun, ठीक है। अब देखो ध्यान से सुनना, इसमें हम लोग को P और Q identify करना है। तो ये हमारा सबसे पहले क्या होगा, ये यहां से लगा के यहां तक ये P होगा, फिर यहाँ पे then के बाद जो होता है वो हमारा Q होता है। देखो ये if then है, if then है मतलब ये कंडीशनल स्टेटमेंट है ना, तो इसका नेगेशन लिखना है। तो इसका नेगेशन क्या होगा, देखो यहां से लगा के यहां तक हमारा आंसर है, इसमें if then चला जाएगा क्योंकि इसका नेगेशन जो होता है वो क्या होता है, P। पहले लिखो P statement, P क्या है, every planet moves around the sun. तो देखो इन लोग ने लिखा होगा, सबसे पहले स्टार्टिंग में लिखा होगा every planets move around the sun, उसके बाद क्या है, एंड, यहाँ पे देखो क्या है, एंड है, तो यहाँ पे एंड, तो यहाँ पे देखो एंड, आपको पता है एंड के जगह पे हम बट भी लिख सकते हैं क्योंकि ये दोनों का मतलब सेम है, एंड भी लिखो बट भी लिखो चलेगा। तो एंड लिखा, उसके बाद क्या आएगा, नेगेशन ऑफ क्यू। तो क्यू क्या है हमारा, every moon of the planet moves around the sun, तो इसका नेगेशन लिखना है, तो इसका नेगेशन हो जाएगा Every moon of the planet does not move around the sun. तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे वही लिखा है, every moon of the planet does not move around the sun, ये हो गया। तो ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है ना, इसका नेगेशन बहुत बड़ा होता है, और वो कैसे लिखना पड़ता है, इसके सिंबॉलिक फॉर्म को देख देख के वर्बल फॉर्म क्रिएट करना पड़ता है। इसलिए अगर आपको सिंबॉलिक फॉर्म याद नहीं है तो I am extremely sorry, आप वर्बल फॉर्म नहीं लिख पाओगे। समझ में आ गया? Done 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 done, okay. अच्छा एक और एक बात, आप कंडीशनल स्टेटमेंट का नेगेशन तो याद रखोगे ही, बट एक और याद रखना है क्या, कि जो हमारा खुद जो कंडीशनल स्टेटमेंट है P implies Q, वो खुद किसके इक्विवेलेंट होता है, that is equal to negation of P और Q के इक्विवेलेंट होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये भी मैं छोटा सा आपको बोल रही हूँ, ये इंपॉर्टेंट है, थोड़ा याद करो। इसका नेगेशन तो याद किया ही है, नेगेशन ऑफ कंडीशनल स्टेटमेंट जो है वो तो आपने याद किया, that is P and negation Q, लेकिन ये खुद कंडीशनल स्टेटमेंट जो है वो इसके इक्विवेलेंट होता है, वो भी याद रखो, ठीक है। चलो अब आते हैं लास्ट, लास्ट नहीं एक्चुअली में इसके बाद हमारा क्वांटिफाइड वाला भी है, बट ये हम पांचवा हमारा क्या है, पांचवा हमारा कंपाउंड स्टेटमेंट है, that is by conditional. तो पहले तो देखो इसको लिखेंगे कैसे, हमको क्या करना है, बाई कंडीशनल स्टेटमेंट का नेगेशन लिखना है। तो ऐसे होगा ना, लिखेंगे पहले कैसे, सिंबॉलिक फॉर्म में, negation of this biconditional statement है ना, ये उसका सिंबॉलिक फॉर्म में याद होगा बाई कंडीशनल स्टेटमेंट का। तो negation of biconditional statement is equivalent to what, क्या है आंसर, क्या है आंसर? तो इसका डायरेक्ट आंसर बता दूं पहले, टेंशन मत लो, मतलब पूरा भी एक्सप्लेन करूंगी, बट पहले मैं लिख देती हूँ। तो देखो negation of this biconditional statement, actually मैं बाई कंडीशनल को देखो डबल इंप्लीकेशन भी बोलते हैं, ये भी याद रखो। हाँ, तो नेगेशन ऑफ, देखो ये हमारा डबल इंप्लीकेशन या बाई कंडीशनल, तो negation of biconditional statement जो होता है वो बहुत बड़ा होता है, इसका नेगेशन है ना यार बहुत दिमाग खराब करेगा आपका भी और मेरा भी, बट ठीक है लर्न कर लेंगे। तो नेगेशन ऑफ बाई कंडीशनल statement जो होगा that is equivalent to, देखो ये रहा हमारा आंसर, इतना लंबा चौड़ा आंसर है, तो इसका जो नेगेशन होगा वो होगा ये क्या, नंबर 1 एक ब्रैकेट में होगा P and negation Q, फिर आएगा और, फिर आएगा Q and negation P, ठीक है, ये लर्न करना पड़ेगा। I am extremely sorry, I know that आप बोल रहे हो मिस सच में यार लर्न नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, I know आप बोलोगे। अगर लर्न नहीं करना है ना तो ये कैसे आया उसको डिराइव करके मैं बताऊं तो इतना बड़ा आपका डेरिवेशन रहेगा, इतना बड़ा उसका डेरिवेशन है देखो, तो आप लोग को ये लर्न करना पड़ेगा। मतलब जो हमारे बाई कंडीशनल, ये देखो ये बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है, इसका नेगेशन लिख रहे हैं, तो negation of biconditional statement is equivalent to, once more, एक दो बार लिखो लर्न हो जाएगा, और ये कैसे आया वो बताती हूँ, रुको, लेकिन एक बार लिखो, दो बार लिखो, तीन बार लिखो, तो क्या होगा, P देखो यहाँ पे एक बताती हूँ, पहले क्या लिखने का, P and negation Q लिख देने का, ठीक है। उसके बाद आएगा और, उसके बाद क्या करने का, यहाँ पे P है ना तो यहाँ पे Q, फिर एंड है तो एंड ही, फिर यहाँ पे नेगेशन Q है ना तो यहाँ पे आएगा नेगेशन P, ठीक है। तो ये रहा हमारा आंसर। बट ये आया कैसे? और आपको विश्वास नहीं होता है, आप बोलोगे मैं सच में ये कैसे, इसका सबूत दो। तो सबूत के लिए तो भाई तुम लोग मुझे बोलना ही मत, ट्रूथ टेबल में इसका सबूत मिल जाएगा। आपको विश्वास नहीं है क्या? मतलब कि आपको ऐसा लगता है क्या मैं ऐसे ही बोलूंगी? नेगेशन ऑफ, अगर आप बाई कंडीशनल स्टेटमेंट अगर निकालोगे तो that is equivalent to क्या होता है, ये होता है। फिर से एक बार लिख रही हूँ, P and negation Q, फिर आएगा बीच में और, फिर आएगा Q and negation P। तो ये दोनों कैसे इक्विवेलेंट है? What is the सबूत कि हाँ बाई कंडीशनल स्टेटमेंट का जो नेगेशन होता है वो यही होगा, मतलब यही होगा। क्या सबूत है? तो सबूत ये रहा, देख लो आप, देखो ये हमारा ये रहा, किधर कुठे गेला रे, कुठे गेला पोरांनो। अच्छा ये इधर प्रिंटेड मिस्टेक है, I am extremely sorry. आपके बुक में ना एक छोटी सी प्रिंटेड मिस्टेक हो गई है, और वो ये है कि यहाँ पे इन लोग ने ना ये नेगेशन नहीं आएगा, और टेंशन मत लो, उन लोग ने ऑब्वियसली नेगेशन वाला नहीं लिखा है, जो भी लिखा है वो सही लिखा है, ये नेगेशन नहीं आएगा। हाँ तो देखो ये वाला देखो, जो हमारा फोर्थ कॉलम है वो देखो, वो क्या है, negation of biconditional statement. तो ये देखो ये इसका कॉलम है, इसका कॉलम है, इसके कॉलम में रिस्पेक्टिव ट्रूथ वैल्यू देखना, और उसके बाद ये वाला इसका कॉलम जो है वो सबसे लास्ट में होगा, ठीक है। इसके नाइन्थ कॉलम में जो ट्रूथ वैल्यू है वो देखो, तो false true true false, false true true false. तो हम क्या बोलते हैं, दो स्टेटमेंट पैटर्न लॉजिकली इक्विवेलेंट कब होते हैं, जब उनके रिस्पेक्टिव कॉलम्स में जो ट्रूथ वैल्यू है वो आइडेंटिकल होते हैं, मतलब ये लॉजिकली इक्विवेलेंट है। तो मतलब ये बोलना सही रहेगा ना कि negation of biconditional statement is equivalent to this, okay. तो ये सबूत है हमारे पास, ऐसे मत बोलना मैं सबूत दो सबूत दो, तो सबूत है। अब मेरे को बताना है कि भाई ये आया कैसे, आया कैसे ये। तो देखो इसके दो तीन स्टेप्स है, थोड़ा सा भारी हो जाएगा आपके दिमाग के लिए। तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि भारी हो चुका है आपका दिमाग, तो जाओ जरा सा पानी वानी पी के आ जाओ, पहले ही बोल रही हूं मैं। तो अब यहाँ पे देखना, मैं भी पानी वानी पी के आ गई हूँ, तो ध्यान से अभी यहाँ पे ध्यान से सुनना कि सबसे पहले देखो एक मैं बात बताती हूँ आपको कि जो हमारे बाई कंडीशनल स्टेटमेंट होते हैं ना, जैसे कि P double implies Q, ये क्या है, बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है, ठीक है। इसका नेगेशन जो है ना, इसका नेगेशन जो है ना, वहां तक हमको पहुंचना है, लेकिन उससे पहले आप थोड़ा बाई कंडीशनल स्टेटमेंट को समझो। तो ये जो बाई कंडीशनल स्टेटमेंट होते हैं ना, वो किसके इक्विवेलेंट होते हैं? ये बाई कंडीशनल स्टेटमेंट को हम लोग कंडीशनल स्टेटमेंट के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। जैसे कैसे, P double implies Q का मतलब होता है कि P implies Q and Q implies P, ठीक है। आप बोलोगे मिस ये क्या लिखा हमको समझ में नहीं आया, तो मैं एक बात बताती हूँ, आपको इतना समझना भी नहीं है। मैं बताती हूँ कि जो P डबल इंप्लाइज क्यू जो है, ये जो बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है, that is equivalent to P implies Q and Q implies P, ठीक है। आपको अगर विश्वास नहीं होता है कि जो मैंने लिखा है वो सही है, तो आप उसके ट्रूथ टेबल बनाओ, आप इन सबका ट्रूथ टेबल बनाओ। तो इसका जो कॉलम आएगा, इसका जो रिस्पेक्टिव कॉलम में जो ट्रूथ वैल्यू होगी और इस पूरे के रिस्पेक्टिव कॉलम में जो ट्रूथ वैल्यू होगी वो सेम होंगे। तो ये लॉजिकली इक्विवेलेंट हो चुका है, ये सबूत है हमारे पास, ठीक है। तो पहले हमने बोला कि अच्छा ये जो बाई कंडीशनल जो हमारा स्टेटमेंट है वो किसके इक्विवेलेंट होता है, that is equivalent to P implies Q and है, ये ध्यान रखना, एंड Q implies P के इक्विवेलेंट होता है। अब हमको क्या करना है, और देखो अब हमको क्या करना है, ध्यान से सुनो, हमको इसका नेगेशन चाहिए, इसका नेगेशन चाहिए, इसका नेगेशन चाहिए। तो इसका नेगेशन हम लिखेंगे, लेकिन उससे पहले इसको थोड़ा और सॉल्व करो। किसको सॉल्व करें, इसको थोड़ा और सॉल्व करो। मुझे एक बात बताओ, P implies Q किसके इक्विवेलेंट होता है, P implies Q किसके इक्विवेलेंट होता है? देखो पीछे मैंने बताया था, that is equal to what, negation of P और Q के इक्विवेलेंट होता है। आप बोलोगे मिस ये कहां से लिखा आपने, इसलिए मैंने बोला था कि बेटा आप जो है कंडीशनल स्टेटमेंट का नेगेशन तो लर्न करोगे ही करोगे, बट P implies Q जो होता है वो भी लर्न कर दो थोड़ा, आपका भला हो जाएगा, मेरा भी भला हो जाएगा, ताकि आपको समझ में आएगा। तो क्या मैं इसके जगह पे ये लिख दूं, चलेगा? आप बोलोगे हाँ मिस चलेगा, आपने पीछे बोला था तो विश्वास है, लिख दो, ठीक है। तो ये लिख दिया मैंने। फिर एंड अब इसके जगह पे भी मैं कुछ ऐसा ही कुछ क्रिएट करो, मतलब कि हम क्या कर रहे हैं ना, देखो धीरे धीरे हमने क्या किया, ये जो बाई कंडीशनल वाला जो हमारा सिंबल था उसको कंडीशनल में चेंज किया। अब जो कंडीशनल वाला जो सिंबल है उसको हम क्या करेंगे, एंड और और में चेंज करेंगे। एंड और और में क्यों चेंज करना है, क्योंकि एंड और और रहेगा ना तो हम डी मॉर्गन लॉ लगा सकते हैं, इसलिए हम लोग ऐसे धीरे धीरे चेंज कर रहे हैं। तो अब मुझे बताओ कि अगर P implies Q क्या है, ये है, तो मुझे बताओ Q implies P क्या होगा। तो that is equal to जहां पे जहां पे P है उसको Q से रिप्लेस कर दो और जहां पे Q है वहां पे P से रिप्लेस कर दो। तो यहाँ पे होगा नेगेशन ऑफ ये होगा Q, फिर और फिर जहां पे Q है वहां पे P से रिप्लेस कर दो, तो इसका जो आंसर होगा वो ये होगा, ठीक है। तो क्या होगा, that is equal to bracket open, यहाँ पे होगा नेगेशन ऑफ Q और फिर यहाँ पे होगा P। Okay done. धीरे धीरे समझना, नहीं समझ में आया ना एक बारी में नहीं समझेगा, मैं सच बोल रही हूँ। आपको लगेगा कि मैं पढ़ा रही अच्छा नहीं हूँ, बट ऐसा नहीं है, वो थोड़ा होता है, डिफिकल्ट है ये, ठीक है। चलो अब यहाँ पे देखना, नेक्स्ट अभी है ना हमने क्या किया ना, मैं एक बात बताती हूँ, हमने एक बहुत बढ़िया काम किया। क्या कि ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट था ना, सॉरी बाई कंडीशनल स्टेटमेंट था जो था ना, that is equivalent to this. हमने क्या किया, इसको पूरा है ना एंड और और में कन्वर्ट कर दिया। देखो यहाँ पे आपको एंड और और नेगेशन ही दिखेगा, तो हमको पता चला कि अच्छा ये जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है, सॉरी बाई कंडीशनल स्टेटमेंट जो है वो इसके इक्विवेलेंट है, ठीक है। अब हमको क्या चाहिए, हमारा जो टारगेट है वो क्या है बताओ। हमारा टारगेट है कि हम क्या करें, ये जो कंडीशनल सॉरी ये जो बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है इसका नेगेशन लिखे। तो इसका जो नेगेशन होगा वो किसके इक्विवेलेंट होगा, जो इसका नेगेशन होगा, इसका जो नेगेशन होगा, इसका जो नेगेशन होगा, है ना। तो अगर हमने इसका नेगेशन निकाल दिया तो बाई कंडीशनल का भी नेगेशन मिल जाएगा। ये पूरा मैं प्रूफ बता रही हूं आपको। अब आप बोलोगे मिस अभी नहीं समझ में आ रहा है, तो रुको थोड़ा जगह मैं ज्यादा लेती हूँ। सुनो, नंबर 1 एक बात बताती हूँ कि ये हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है, और कंडीशनल स्टेटमेंट, सॉरी यार कंडीशनल ही आ रहा है बार बार, बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है। और ये बाई कंडीशनल स्टेटमेंट होता है किसके इक्विवेलेंट होता है, that is equal to P implies Q and Q implies P, ठीक है। बाई है ना, बाई मतलब दोनों तरफ, यानी कि P implies Q and Q implies P। अब उसके बाद हमने बोला कि अच्छा, बट हमने अभी अभी देखा पीछे जब हम कंडीशनल कर रहे थे कि P implies Q जो होता है वो किसके इक्विवेलेंट होता है, that is equal to negation of P और Q के इक्विवेलेंट होता है। तो हमने इसको क्या कर दिया, इसमें चेंज कर दिया, मतलब कि नेगेशन ऑफ P और Q, ठीक है, ब्रैकेट लगा दो, फिर एंड एंड ही रहेगा। तो इसको भी हम चेंज कर सकते हैं ये टेक्निक से। जैसे देखो यहाँ पे क्या है, Q implies P बनाना है, तो उसके लिए क्या करोगे, नेगेशन, अगर पहले P था तो नेगेशन P लेते हैं, अगर Q है तो नेगेशन Q लेंगे, और ही रहेगा, अगर Q है इधर तो Q आया, इधर P है तो इधर क्या आएगा, P आएगा। तो हमने क्या किया, बातों ही बातों में इसका भी हमने वैल्यू निकाल दिया, और वो है ये, that is negation of Q और P, ठीक है। तो इससे हमको पता चला अच्छा ये जो हमारा बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है ना वो इसके इक्विवेलेंट होता है। अब हमको क्या चाहिए, हमारा जो मेन टॉपिक है वो क्या है, इसका नेगेशन। तो इसका नेगेशन अगर बाई कंडीशनल का नेगेशन चाहिए, इसका मतलब इसका नेगेशन ढूंढो, इसका नेगेशन, तो इसका जो नेगेशन होगा वही हमारा क्या हो जाएगा, बाई कंडीशनल का नेगेशन हो जाएगा। तो चलो निकालते हैं ना इसका नेगेशन, कैसे निकालोगे, डी मॉर्गन लॉ। अब डी मॉर्गन लॉ जाग जाएगा। डी मॉर्गन लॉ बड़ा सिंपल है। डी मॉर्गन लॉ क्या बोलता है कि ये नेगेशन है ना अंदर जाता है, ये अंदर जाता है, ये अंदर जाता है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखना, ये हमारा देखो नेगेशन ऑफ, ध्यान रखना, negation of P and Q क्या होता है, डी मॉर्गन लॉ, ये हमारा P का रोल प्ले करेगा, बीच में एंड है, ये हमारा Q का रोल प्ले करेगा। तो क्या होता है negation of P and Q, वो होता है that is equivalent to negation of P and होगा और नेगेशन ऑफ Q। ये है डी मॉर्गन लॉ। तो लगाओ De Morgan law, come on लगाओ। तो ये क्या होगा, ये नेगेशन इसको मिल जाएगा, मतलब ऐसे होगा नेगेशन ऑफ, ब्रैकेट में लिखो P बहुत बड़ा है यार, नेगेशन ऑफ P और Q, उसके बाद जो एंड है वो और में बदल जाएगा, तो ये और में चेंज हो गया। उसके बाद ये नेगेशन इसको मिला, ये नेगेशन इसको मिला, ये नेगेशन अभी इसको भी मिल जाएगा। तो नेगेशन ऑफ, ब्रैकेट में लिखना, ब्रैकेट में लिखना नेगेशन ऑफ Q और P, ठीक है, डन। अभी और डी मॉर्गन लॉ लगाएंगे, इसके अंदर भी डी मॉर्गन लॉ लगाएंगे, इसके अंदर भी डी मॉर्गन लॉ लगाएंगे, जब तक ये ओपन नहीं हो जाते सारे ब्रैकेट तब तक लगाने का। तो अब देखो नेगेशन इसको भी मिलेगा, इसको भी मिलेगा, इसको भी मिलेगा। तो negation of negation P, negation of negation P, उसके बाद ये जो और है वो एंड में बदल जाएगा और यहाँ पे आएगा नेगेशन क्यू, ठीक है, ब्रैकेट ओपन, अब ब्रैकेट मत लगाना, ठीक है। लगाना है तो पूरे को लगाओ, पूरे को। उसके बाद ये और है तो इधर और ही रहेगा, ध्यान रखना इधर और ही रहेगा, ये ब्रैकेट ओपन हो गया, ठीक है। उसके बाद ये नेगेशन अंदर जाएगा तो ये होगा नेगेशन ऑफ नेगेशन क्यू। उसके बाद ये जो और है, एक मिनट, जगह ही कम पड़ रही है आज तो, हाँ। उसके बाद ये जो और है वो एंड में चेंज हो जाएगा और ये पी जो है वो नेगेशन पी बन जाएगा। बहुत लोग बोलेंगे मिस नहीं समझ में आ रहा है, तो कोई बात नहीं, मेरा काम है पढ़ाना, मैं पढ़ाऊंगी। अब भी ये सम आपको डिफिकल्ट लगेगा ना, प्रैक्टिस सेट के सम क्या करोगे, फिर तो और भारी पड़ जाएगा। अब देखो, अभी याद रखो what is negation of negation P, तो ये पी हो जाएगा, फिर एंड है तो एंड, और यहाँ पे आएगा नेगेशन क्यू, ये ब्रैकेट क्लोज। उसके बाद यहाँ पे और है तो और, फिर bracket open, negation of negation Q क्या होगा, क्यू। उसके बाद एंड है तो एंड, आगे आएगा नेगेशन पी। तो यही है हमारा आंसर। इसलिए देखो आपने जब भी देखा होगा, जब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि यहाँ पे देख लो, ज्यादा कुछ मत देखो तो यहाँ पर देख लो, ये देखो यहाँ पे देखो जो हमारा बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है, बहुत ही गड़बड़ हो रही है, ये जो बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है इसका जो नेगेशन है वो ये है, और ये है मतलब क्या, नीचे देखो, नीचे आंसर भी सेम आ रहा है, ये वाला है। मैं कॉपी करके पेस्ट करवाती हूँ, वरना आप बोलोगे मिस रॉन्ग आ रहा है, रॉन्ग आ रहा है। देखो इसको मैं कॉपी करती हूँ और मैं ऊपर जाके पेस्ट करती हूँ, ऊपर जाके पेस्ट करती हूँ, मतलब इधर पेस्ट कर लेती हूँ। विश्वास नहीं होता है तो देख लो, अभी अभी देख लो जो हमने लिखा था कि हाँ जो हमारा बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है इसका जो नेगेशन है वो ये है, और देखो जो हमने इतना बड़ा सॉल्व किया तो देखो यही आंसर मिला है। एक एक वर्ड आप चेक कर सकते हो अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो, एक एक चीज चेक करो, विश्वास नहीं होता है तो। एक मिनट, जो अननेसेसरी है वो मैं रफ कर देती हूँ फटाफट। हाँ देखो विश्वास नहीं हो रहा है तो देख लो, देखो यहाँ पे ये वाला और ये वाला चेक करो, सब कुछ चेक करो, विश्वास नहीं हो रहा है तो चेक कर लो। और मैंने इसका सबूत भी दे दिया है, अब सबूत दे दिया है। अब आप बोलोगे मिस ये नहीं समझ में आ रहा है, ये जो आपने इतना सब कुछ किया ना वो नहीं समझ में आ रहा है। तो मैं एक बात बताऊं, वो कब समझ में आएगा पता है? जब आप खुद हाथों से लिखोगे। और आपको सबसे पहले तो डी मॉर्गन लॉ पता होना चाहिए। डी मॉर्गन लॉ नहीं पता होगा ना तो I am extremely sorry, फिर आप बोलते जाओ नहीं समझ में आने वाला है, नहीं आएगा समझ में। De Morgan law bracket open करने के लिए बहुत काम आता है। और डी मॉर्गन लॉ कब यूज करते पता है? वो एंड और और होता है ना बीच में, तभी यूज होता है। तो इसलिए देखो फिर से एक बार देख लो, और जिसको समझ में आ गया प्लीज मूव फॉरवर्ड। देखो पहले हमने बोला कि जो हमारा बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है वो किसके इक्विवेलेंट होता है, that is equal to P implies Q and Q implies P, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक क्या था कि इसको हम लोग लिख सकते हैं नेगेशन ऑफ पी और क्यू, उसके बाद एंड इसको हम लिख सकते हैं नेगेशन ऑफ क्यू और पी, ठीक है। तो हमको क्या चाहिए, ये बाई कंडीशनल स्टेटमेंट का नेगेशन चाहिए। अगर आपको इसका नेगेशन चाहिए तो आपको इसका नेगेशन ढूंढना पड़ेगा। इसका नेगेशन ढूंढ लो तो आपको ऑटोमेटिकली बाई कंडीशनल का नेगेशन मिल जाएगा। समझ में आया? तो अब इसका नेगेशन ढूंढने के लिए हमने डी मॉर्गन लॉ का उपयोग किया। तो डी मॉर्गन लॉ बोलता है कि ये नेगेशन इसको भी मिलेगा, ये नेगेशन इसको भी मिलेगा, ये नेगेशन इसको भी मिलेगा।
तो हम नेगेशन का बंटवारा करते हैं, मतलब उसको बांटते हैं। तो नेगेशन ऑफ ये पूरा ब्रैकेट लिखो, नेगेशन ऑफ ये पूरा ब्रैकेट लिखो, उसके बाद नेगेशन ऑफ एंड हो जाता है और उसके बाद इसका negation, that is negation of ये पूरा लिखा, ठीक है। अभी ये वाला भी ब्रैकेट ओपन होगा डी मॉर्गन लॉ से, तो डी मॉर्गन लॉ क्या होगा, ये अंदर जाएगा, तो नेगेशन ऑफ नेगेशन पी, फिर ये जो और है वो एंड में बदल गया, क्यू का negation, negation of Q, bracket, ये पूरा ब्रैकेट लगा दो ताकि खिचड़ी ना हो, और फिर ये अंदर जाएगा, that is negation of negation Q, ठीक है। फिर ये और है तो एंड हो गया, फिर ये negation of P, negation of P, अब ये ब्रैकेट लगा दिया, ठीक है, यहाँ पे भी ब्रैकेट लगा दिया। अब सॉल्व कौन होगा, ये होगा नेगेशन ऑफ नेगेशन पी क्या होता है, पी ओरिजिनल स्टेटमेंट, फिर यहाँ पे एंड नेगेशन क्यू, फिर यहाँ पे और, फिर नेगेशन ऑफ नेगेशन क्यू क्या होता है, Q and negation P. So this is the answer. इसका मतलब जो बाई कंडीशनल स्टेटमेंट है उसका नेगेशन ये होता है, ये हमको मिल गया, ठीक है, समझ में आ गया। अब इसके रिलेटेड एग्जाम्पल दे दो मिस, एक एग्जाम्पल दे दो। तो जो बाई कंडीशनल स्टेटमेंट होते हैं ना, ये उसका सिंबॉलिक फॉर्म है, ये उसका सिंबॉलिक फॉर्म है, बस आपको सिंबॉलिक फॉर्म को देख देख के वर्बल फॉर्म में कन्वर्ट करना रहेगा, वर्बल फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर देना, ठीक है, बाकी कुछ नहीं है, इजी है, ठीक है। Done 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 done, okay. चलो चलो लास्ट करते हैं, नेगेशन ऑफ क्वांटिफाइड स्टेटमेंट। पहले मुझे बताओ कि क्वांटिफाइड स्टेटमेंट क्या होते हैं। देखो हमारे पास याद होगा आपको, अगर नहीं याद है तो 2 मिनट में आपको बताती हूँ। क्वांटिफायर्स, तो हमारे पास दो टाइप्स के क्वांटिफायर थे, एक था यूनिवर्सल क्वांटिफायर, यूनिवर्सल क्वांटिफायर, और एक था अरे यार मेरे पता है ना वो बोलने नहीं आता है मुझे, एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर, ठीक है। एग्जिस्टेंशियल, स्पेलिंग भी मैं तो भूल गई हूँ, एग्जिस्ट, हाँ चलो थोड़ा बहुत याद आया, एग्जिस्टेंशियल, स्पेलिंग गलत होगा तो माफ करना। एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर, यूनिवर्सल क्वांटिफायर का सिंबल ऐसा था, उल्टा ए, एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर का सिंबल ऐसा था, ओके, उल्टा ई। इसको हम लोग रीड करते हैं फॉर ऑल, या इसको हम लोग रीड करते हैं फॉर एवरी, ठीक है। इसको हम लोग रीड करते हैं, इसको हम लोग रीड करते हैं there exist, क्या रीड करते हैं, there exist, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या बोला है कि जो क्वांटिफाइड स्टेटमेंट हो गए, देखो जो ओपन, जैसे कि अगर मान लो कि एक एग्जांपल लेते हैं, अभी क्वांटिफाइड स्टेटमेंट क्या होता है, आप भूल गए रहोगे तो मार खाओगे। अब जैसे मान लो ऐसा लिखा है x + 2 = 5, तो ये जो है ना, ये पहली बात तो Mathematical Logic में इसको स्टेटमेंट नहीं माना जाता है। क्यों? क्योंकि ये ओपन सेंटेंस है, ओपन सेंटेंस है, क्योंकि इसकी ट्रूथ वैल्यू हम नहीं बता सकते, है ना, इसकी ट्रूथ वैल्यू हम नहीं बता सकते, हम ये नहीं बता सकते कि इसकी ट्रूथ वैल्यू क्या है, क्योंकि इसकी ट्रूथ वैल्यू डिपेंड करती है एक्स के ऊपर। जो एक्स की वैल्यू होगी फिर हम बता पाएंगे कि अच्छा ये 100% ट्रू है कि 100% फॉल्स है। तो जिसकी ट्रूथ वैल्यू हम नहीं बता पाते हैं, इसका मतलब वो ओपन, मतलब ये ओपन सेंटेंस है। तो जो ऐसे ओपन सेंटेंस होते हैं ना, उसको हम क्या कर सकते हैं, ये क्वांटिफायर के मदद से क्या कर सकते हैं, उनको स्टेटमेंट का दर्जा दे सकते हैं, उनको स्टेटमेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और उसी स्टेटमेंट को बोलते हैं क्वांटिफाइड स्टेटमेंट। जैसे हमारे पास मान लो कि अभी मैं क्वांटिफाइड स्टेटमेंट, मैं अभी इसको कन्वर्ट करना चाहती हूँ स्टेटमेंट में, तो हमें यहाँ पे सही, अगर मुझे इसको ट्रू स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना है तो एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर ये मुझे यूज करना पड़ेगा। तो हम ऐसे लिखेंगे there exist x belongs to natural number, और हम यहाँ पे इसको नेचुरल नंबर पे डिफाइन करेंगे, ठीक है। There exist x belongs to natural number such that such that such that क्या होगा, x plus 2 is equal to 5। तो ये हमारा क्या है, क्वांटिफाइड स्टेटमेंट है। मतलब इसका मतलब क्या है कि ऐसे कुछ नेचुरल नंबर हमारे पास है सच that वो क्या करेंगे, ये इक्वेशन को क्या कर देंगे, ट्रू कर देंगे। तो ये अभी कन्वर्ट हो चुका है स्टेटमेंट में। तो ये जो हमारे क्वांटिफाइड स्टेटमेंट है, इसका नेगेशन कैसे लिखेंगे, हाँ यही है हमारा टॉपिक। तो what is the negation of this quantified statement. तो यहाँ पे देखो बड़ा सिंपल है, ये ज्यादा किचकिच नहीं है। यहाँ पे क्या बोला है कि अगर हमको नेगेशन लिखना है क्वांटिफाइड स्टेटमेंट का, तो हमको सिर्फ रिप्लेस करना है। किसको रिप्लेस करना है, अगर ऑल है तो उसको हम लोग क्या करेंगे, देखो देखो ध्यान से सुनना, अगर ऑल है तो उसको रिप्लेस कर देना है सम से, और अगर सम है तो उसको रिप्लेस कर देना है ऑल से, एंड फॉर एवरी जो है उसको रिप्लेस कर देंगे there exist से, या फिर there exist जो है उसको रिप्लेस कर देंगे फॉर there exist को रिप्लेस कर देंगे फॉर एवरी से, ठीक है। मतलब देखो समझाती हूँ, थांबा, I know that. मतलब ये है ना, मैं एक बात बताती हूँ, ये एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है, ये एक दूसरे के अपोजिट है। मतलब अगर मान लो कि ये देखो, ये हमारा क्या है, क्वांटिफाइड स्टेटमेंट है। अब मुझे इसका नेगेशन लिखना है, तो इसका नेगेशन अगर लिखना है तो मैं आपको बताती हूँ रूल्स, वो how to write the negation of quantified statement. तो रूल नंबर 1, अगर ऑल वर्ड है तो उसको रिप्लेस कर देना SOME सम से, या सम है तो उसको रिप्लेस कर देना ऑल से, वाइजा वर्जा होता है, ठीक है, नंबर 1। फिर सेकेंड है कि अगर फॉर एवरी लिखा हुआ है तो उसको रिप्लेस कर देना there exist से, या फिर there exist लिखा है तो उसको रिप्लेस कर देना फॉर एवरी से। और फॉर एवरी का सिंबल भी पता है कि तीसरा वाला उन लोग ने नहीं बोला है, बट मैं बता देती हूँ कि अगर ये वाला जो सिंबल है, ये सिंबल एक्चुअली में फॉर एवरी का सिंबल है, उसको रिप्लेस कर देना there exist वाले सिंबल से, या फिर there exist है तो उसको रिप्लेस कर देना फॉर एवरी वाले सिंबल से। तो अगर मुझे ये क्वांटिफाइड स्टेटमेंट है, इसका अगर मुझे नेगेशन लिखना है तो इसका नेगेशन लिखने के लिए क्या करेंगे, ये जो यहाँ पे देखो ये सिंबल है there exist का, तो इसको हम लोग रिप्लेस कर देंगे फॉर ऑल के सिंबल से, ठीक है। For all x belongs to N such that such that such that x plus 2 x plus 2 is not equal to 5। अच्छा, यहाँ पे ध्यान से सुनना, इसको रिप्लेस करने से आपका काम खत्म नहीं हो जाता। आगे अगर इक्वल साइन लिखा है तो उसको not equal लिखो, अगर ग्रेटर लिखा है तो स्मॉलर लिखो, आगे भी और काम होता है उसको भी चेंज करना पड़ता है। तो ये हमारा क्वांटिफाइड स्टेटमेंट था, इसका नेगेशन ये रहा। क्या किया, there exist जो था उसको रिप्लेस कर दिया फॉर ऑल से, और यहाँ पे जो इक्वल साइन था उसको भी रिप्लेस कर दिया not equal से। ठीक है, आगे भी थोड़ा बहुत चेंजेस होता है, लेकिन ये मेन चेंजेस है, ये मेन चेंजेस है। ठीक है, मेन रिप्लेस मतलब ये रिप्लेस तो होगा ही होगा। समझ में आ गया? अगर नहीं समझाना don't worry, अभी हम है ना, रुको अभी हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो समझेगा। पर एक लास्ट नोट है उसका ध्यान रखना। लास्ट एक नोट है ना, लास्ट एक नोट क्या है कि अगर मान लो हमारे पास कुछ स्टेटमेंट पैटर्न है, देखो स्टेटमेंट पैटर्न है, स्टेटमेंट पैटर्न अभी आपको पता होगा, यहाँ पे स्टेटमेंट पैटर्न है, जैसे कि मान लो P and Q और R, ये देखो ये स्टेटमेंट पैटर्न है। ठीक है, मतलब कि अगर मान लो P Q and R हमारे सिंपल स्टेटमेंट है और लॉजिकल कनेक्टिविटी, ये पूरा ग्रुप जो होता है, ये पूरा बंडल, इसको हम स्टेटमेंट पैटर्न बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बोला है कि अगर किसी भी स्टेटमेंट पैटर्न का नेगेशन लिखना है, किसी भी स्टेटमेंट पैटर्न का नहीं है, उन लोग ने देखो एक शर्त रखी है, ये थोड़ा है ना मतलब नोट है, मैं बताऊं कि नहीं बताऊं, बट देख लो चलो। ये स्टेटमेंट पैटर्न, लेकिन स्टेटमेंट पैटर्न में क्या होना चाहिए, तो देखो क्या बोला है कि PQR, उसमें क्या हो गया, हमारे सिंपल सेंटेंसेस का रोल प्ले करेंगे। एंड यहाँ पे क्या बोला है, one or more of the three connectivity, मतलब अगर उसमें ये कनेक्टिविटी है, मतलब अगर मान लो देखो ये वाला देखो, ये हमारे पास क्या है, ये हमारा स्टेटमेंट पैटर्न है, इसमें क्या है PQR हमारे सिंपल स्टेटमेंट्स है, और इसमें लॉजिकल कनेक्टिविटी कौन कौन से यूज हुए है, एंड यूज हुआ है। ठीक है, एंड यूज हुआ है। अगर मान लो कि ऐसा कुछ होता है, अगर मान लो ये हमारा स्टेटमेंट पैटर्न है, ये भी हमारा स्टेटमेंट पैटर्न है, इसमें क्या है PQR हमारे सिंपल स्टेटमेंट्स है, लेकिन इसमें देखो लॉजिकल कनेक्टिविटी कौन से यूज हुए, एक तो एंड यूज हुआ है, और ये वाला किसका लॉजिकल कनेक्टिविटी है, if then का, तो if then वाला नहीं चलेगा। इसमें क्या बोला है कि अगर उस स्टेटमेंट पैटर्न में लॉजिकल कनेक्टिविटी कौन कौन से है, एंड है, और है और नेगेशन है, अगर ये तीनों में से कोई लॉजिकल कनेक्टिविटी है उस स्टेटमेंट पैटर्न में, तो उसके लिए ही ये नोट है, बाकी किसी के लिए नोट नहीं है। तो मान लो कि अगर हमारे पास क्या है, एग्जाम्पल देख लो, अगर हमारे पास क्या है, ऐसा स्टेटमेंट पैटर्न है, देखो ये वाला भी अभी मैं जो लिख रही हूं ये भी हमारा ऐसा स्टेटमेंट पैटर्न है, इसमें देखो ये पूरा स्टेटमेंट पैटर्न है, लेकिन इसमें लॉजिकल कनेक्टिविटी कौन कौन से है, एक तो नेगेशन है, एंड है और और है, बस ये तीन होने चाहिए। अगर ये तीन लॉजिकल कनेक्टिविटी है उस स्टेटमेंट पैटर्न में तो उसका नेगेशन लिखना बहुत ही इजी होता है। लेकिन अगर लॉजिकल कनेक्टिविटी क्या है उस स्टेटमेंट पैटर्न में, ये वाला है, इंप्लाइज वाला है या डबल इंप्लाइज वाला है, तो फिर आप लोग ये रूल नहीं फॉलो कर सकते। ये रूल ऐसे स्टेटमेंट पैटर्न के लिए है जिसमें P, Q, R, S वगैरह ये हमारे सिंपल स्टेटमेंट्स हो गए, और कौन से लॉजिकल कनेक्टिविटी हो गए, एंड, और नेगेशन। तो उस स्टेटमेंट पैटर्न का नेगेशन अगर आपको लिखना है, मतलब ये देखो ये पूरा स्टेटमेंट पैटर्न था, अब मुझे इसका नेगेशन लिखना है, तो ऐसे लिखेंगे ना, पहले तो ऐसे लिखने का, देखो मैं पहले लिखना सिखाती हूँ आपको, ऐसे लिखेंगे नेगेशन ऑफ, देखो ये नेगेशन बाहर लिखने का, नेगेशन ऑफ ये पूरा, इसका पूरे का नेगेशन लिखना है। तो क्या करें अभी हम, तो उन लोग ने बोला है कि ये बहुत सिंपल होगा, इसका अगर पूरे का आपको नेगेशन लिखना है तो उसके लिए क्या करो, बस दो तीन काम करो। क्या क्या करना है उसके लिए, उसके लिए क्या करना है कि अगर जो पी स्टेटमेंट है उसको क्या करो, उसको रिप्लेस कर दो नेगेशन पी से, क्यू होगा उसको रिप्लेस कर दो नेगेशन क्यू से, आर जो होगा उसको रिप्लेस कर दो नेगेशन are से, और वाइजा वर्जा, वाइजा वर्जा, नेगेशन पी होगा तो पी से रिप्लेस कर देना, और एंड जो होगा उसको रिप्लेस कर दो और से, और जो होगा उसको रिप्लेस कर दो एंड से। अब आप बोलोगे मिस नहीं समझा, टेंशन नको, मैं बताती हूँ। देखो ये हमारा स्टेटमेंट पैटर्न था, हम इसका नेगेशन लिखना चाहते हैं, तो नेगेशन ऑफ, ये देखो negation of this statement pattern is equivalent to क्या होगा, किसके इक्विवेलेंट होगा, तो that is equivalent to, देखो क्या है, नेगेशन पी जो होगा उसको रिप्लेस कर दो पी से, एंड जो होगा उसको रिप्लेस कर दो और से, क्यू को रिप्लेस कर दो नेगेशन क्यू से, डन, ठीक है। और जो होगा उसको रिप्लेस कर दो एंड से, पी जो होगा उसको रिप्लेस कर दो नेगेशन पी से, और जो होगा उसको रिप्लेस कर दो एंड से, नेगेशन क्यू को रिप्लेस कर दो क्यू से, डन, ये रहा आंसर। बस बस सिंपल। ऐसे स्टेटमेंट पैटर्न हो तो मजा ही आ जाए ना। क्या सीखा हमने यहाँ से, ये नोट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको लग रहा होगा कि मिस इसकी अहमियत क्या है, कुछ नहीं है, ये क्या बोल रहे हो आप, बट मैं सच बोल रही हूँ, ये बहुत काम आएगा नोट और बहुत ही अच्छा है। अभी अच्छा एक और एग्जाम्पल दूं, देखो अगर मान लो ऐसा है पी एंड क्यू, फिर यहाँ पे है हमारे पास और नेगेशन are. अब अगर बोला कि इसका नेगेशन लिखो, इसका negation, write the negation of this statement pattern, तो हम लिखेंगे ऐसे लिखो, सिंबल में लिखो पहले नेगेशन ऑफ, इसका जो नेगेशन होगा, इसका जो नेगेशन होगा that is equivalent to क्या होगा इसका नेगेशन। तो मैंने क्या बोला, सिर्फ आपको देखना है पहले तो देखो इस स्टेटमेंट पैटर्न में कौन कौन से लॉजिकल कनेक्टिविटी होने चाहिए, एंड, और नेगेशन, ये तीनों लॉजिकल कनेक्टिविटी होने चाहिए। अगर इसके अलावा अगर मान लो इंप्लाइज या डबल इंप्लाइज अगर है तो आप ये वाला रूल नहीं फॉलो कर सकते, ठीक है। तो इसमें क्या था, इसका नेगेशन लिखना है तो बस क्या करेंगे, पी को रिप्लेस कर दो नेगेशन पी से, और नेगेशन पी होता है तो उसको पी से रिप्लेस कर देने का। वाइजा वर्जा होता है, क्यू होगा तो नेगेशन क्यू से रिप्लेस कर दो और नेगेशन क्यू होगा तो क्यू से, आर है तो नेगेशन are से रिप्लेस कर दो, नेगेशन are होगा तो आर से रिप्लेस कर दो, एंड है तो और से कर देना, और है तो और है तो एंड से कर देना, ठीक है। तो चलो पी को किससे रिप्लेस कर देंगे, नेगेशन पी से, ब्रैकेट लगा दो। हाँ, एंड है तो और से रिप्लेस हो जाएगा, क्यू है तो नेगेशन क्यू, फिर ये और जो है वो एंड से रिप्लेस हो जाएगा, नेगेशन are किससे रिप्लेस हो जाएगा, आर से। तो ये रहा आंसर, that's it. समजलं? आता बस झालं रे, आता माझं डोकं काम नाही करत आणि तुमचं पण नाही करणार। आणि टाइम किती झाला बघा, कितना टाइम हो गया, 1 hour and 14 minutes। By God, बच्चे को ये वीडियो देखेंगे ही नहीं। तो एक काम करते, मैं अभी है ना आपको नेक्स्ट लेक्चर में ही प्रैक्टिस सेट कराती हूँ, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में आपको प्रैक्टिस सेट कराती हूँ। I know यार, मेरे को लगा इतना टाइम लग गया, मतलब बहुत डिटेल में पढ़ा दिया ना मैंने, डिटेल में पढ़ा दिया मैंने, ठीक है। तो मैं इसको नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करती हूँ बच्चा party. I am extremely sorry कि आज हमारा प्रैक्टिस सेट स्टार्ट नहीं हो पाया, I am extremely sorry. मैंने पीपीटी तो देखो उसके हिसाब से ही रेडी किया था, बट नहीं हो पाया, सॉरी। नेक्स्ट लेक्चर में हम पूरा प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर लेंगे और जो कन्वर्स, इनवर्स और कॉन्ट्रा पॉजिटिव रह गया वो भी कर लेंगे, ठीक है। Thank you for watching today's video. I hope आपको ये समझा होगा कि मैंने मतलब थोड़ा डिटेल में पढ़ा दिया है, तो आपको समझा कि नहीं समझा, let me know in the comment section please, ठीक है। समझा बता देना कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।